कांग्रेस पार्टी एक राष्ट्रीय स्तर की भाषण प्रतियोगिता आयोजित करने जा रही है। जी हां, nagpur में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कांग्रेस ने ये ऐलान किया है। कांग्रेस ने कहा है कि इस प्रतियोगिता में वह अपने पार्टी के प्रवक्ता चुनेंगे और प्रवक्ताओं की एक पूरी फौज खड़ी करेंगे जो मोदी और आरएसएस के झूठ को एक्सपोज कर देंगे। देखिए ये रिपोर्ट।
कांग्रेस पार्टी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजय रथ को रोकने के लिए एक अलग ही रणनीति बना रही है। यहाँ बात किसी पार्टी के साथ गठबंधन करने की नहीं हो रही है, बल्कि कांग्रेस पार्टी ने एक राष्ट्रीय स्तर पर भाषण प्रतियोगिता आयोजित की है। nagpur में बतौर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कांग्रेस ने इस प्रतियोगिता का ऐलान किया। पार्टी का दावा है कि यह प्रतियोगिता वह देश भर में आयोजित करेंगे, जिसके तहत वह पार्टी के प्रवक्ताओं की एक पूरी फौज खड़ी करेंगे। फिर यह प्रवक्ता मोदी आरएसएस के झूठ को एक्सपोज कर देंगे। यह प्रवक्ता कांग्रेस की विचारधारा को बताएंगे। कांग्रेस की शिवानी वडेट्टीवार ने कहा कि मोदी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते हैं। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस ने प्रधानमंत्री मोदी पर हमला बोला। कांग्रेस ने नरेंद्र मोदी की तुलना भस्मासुर और छिपकली से की।
काँग्रेसच्या वतीने अ, यंग इंडियाचे बोल हा कार्यक्रम, हा कॉन्टेस्ट जो आहे आम्ही लॉन्च करून राहिलेलो आहे. या अंतर्गत आम्ही डिस्ट्रिक्ट लेवलवर हे सगळे कॉम्पिटिशन्स होणार आहेत. डिस्ट्रिक्ट लेवलवर त्याचे पाच विनर्स असतील, ते पाच विनर स्टेट लेवलवर जातील आणि स्टेट लेवलला गेल्यानंतर त्यांची कॉम्पिटिशन होणार, त्याचे विनर्स राष्ट्रीय लेवलला जातील. हे कॉम्पिटिशन जो आहे पूर्ण भारतात होऊन राहिलेला आहे. याचं डिस्ट्रिक्ट वाईज आम्ही सुरू करून राहिलेलो आहे. रिजनल लॉन्च आज इकडे nagpurला आम्ही करून राहिलेलो आहे आणि यामधनं आम्ही प्रवक्ता, अ, प्रवक्ताची शोध घेणार आहोत, जे प्रवक्ता काँग्रेसची जे विचारधारा आहेत चांगल्या तरीकेने लोकांसमोर मांडू शकतील आणि जे मोदी सरकार आहे, जे भस्मासूरसारखं, अ, मोदी सरकार, मोदी, मोदीजी तर कधीच प्रेस कॉन्फरन्स घेत नाहीत, मोदीजी तर कधी मीडियासमोर येत नाही, फक्त आणि फक्त त्यांचे जे कंटिन्युअसली आपण बघतो, अ, शॉर्ट्स होत राहतात, अ, भाषण देतात, ते वाचला वाचलेला भाषण देतात, फक्त भाषणापुरतंच राहतात. पण मीडियाला फेस करण्याची जी ताकद आहे ते आम्ही युथ काँग्रेसच्या मार्फत आज इकडे या कॉम्पिटिशनच्या माध्यमातून लोकांना देऊन राहिलेलो आहे.
पूरे भारत देश में युवा कांग्रेस के द्वारा हर जिले में और प्रदेश में प्रवक्ताओं के चयन को लेकर के यंग इंडिया के बोल के माध्यम से एक डिबेट कंपटीशन होनी है। और कांग्रेस पार्टी का मानना है कि जिस प्रकार से झूठ नरेंद्र मोदी के द्वारा, आरएसएस के द्वारा पूरे देश में परोसा जा रहा है, उन झूठों को एक्सपोज करने के लिए एक फौज खड़ी की जा रही है। जिस प्रकार से नरेंद्र मोदी जी भस्मासुर बन गए हैं इस देश के लिए, जिस प्रकार से उनके मंत्री छिपकली की चाल चल रहे हैं, उनके कार्यकर्ता कालनेमी की चाल चल रहे हैं, इसलिए इन लोग को एक्सपोज करने के लिए वक्ताओं की और प्रवक्ताओं की एक फौज खड़ी की जा रही है। उसी तारतम्य में हम महाराष्ट्र प्रदेश के दौरे पे हैं। यहाँ के विभिन्न जिलों में नए-नए जो प्रतिभावान युवा हैं उनको मंच देने का काम, उनको प्रवक्ता बनाने का काम यूथ कांग्रेस करने जा रही है। धन्यवाद।
हमारे दर्शकों को बता दें कि फिलहाल कांग्रेस पार्टी की प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत हैं और बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा हैं।
आपको बता दें कि यह दोनों ही प्रवक्ता काफ़ी तेज तर्रार हैं और बखूबी से अपनी पार्टी की बात रखते हैं। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।